सब्सक्राइब नाओ और प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अन अपडेट नमस्कार दोस्तो बीटाउन अब में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले लव आज कल फिल्म के डे सत्रा के इंडिया के ओवर्सिस के और वर्लवाय के कलेक्शन के बारे में तो दोस्तो आप भी अगर कार्तिकारियन और सारा अलिखान के ट्रू फैन है तो इस चनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए दोस्तो लव आज कल 14 फेबरुआरी 2020 यानि कि वेलेंटेंड डे उपर रिलिज हुई थी और इस फिल्म की स्टार कास्ट में लीड रोल में हमें कार्तिकारियन सारा अलिखान और रंदी फुन्डा देखने को मिले है दोस्तो ये एक रोमेंटिक लव स्टोरी फिल्म है लव आज कल फिल्म को इंडिया में दोजा स्क्रीन में रिलिस किया गया था और इस फिल्म को डायरेक किया है इमतिया जली ने दोस्तो इस फिल्म का जो run time है वो 141 minute का है और लव आज कल फिल्म का जो budget है वो 55 करोड है दोस्तो इस फिल्म से बहुत ज्यादा expectation थी पर इस फिल्म को mix review मिलनी की वज़े से इतना collection नहीं कर पाई तो चलिए दोस्तो बीना देर करते इस फिल्म के box office collection के बारे में बात करते है तो लव आज कल फिल्म ने अपने पहले दिन opening तो ज्यादा ली थी बढ़िया ली थी पहले दिन 12 करोड 40 लाग, दूसरे दिन 8 करोड, तीसरे दिन 8 करोड 10 लाग, चोथे दिन 2 करोड 75 लाग, पांचमे दिन 2 करोड 30 लाग, छठे दिन 1 करोड 55 लाग, शातमे दिन 1 करोड 80 लाग का collection किया था दोस्तो इस फिल्म ने इसी तरह इस फिल्म ने अपने पहले वीक में इंडिया से 37 करोर 65 लाग का कलेक्शन किया है दे 8 को इस फिल्म ने 50 लाग, दे 9 को 60 लाग, दे 10 को 1 करोर, दे 11 को 60 लाग, दे 12 को 50 लाग, दे 13 को 42 लाग, दे 14 को 40 लाग, दे 15 को 35 लाग, दे 16 को 55 लाग, और आज इस फिल्म का दे 17 है और आज Sunday होने की वज़े से इस फिल्म के अंदर ग्रोह देखने को मिला है तो आज ये फिल्म 80 लाग का कलेक्शन कर रही है दोस्तो इसी के साथ लव आजकल फिल्म का 17 दिनों का टोटल कलेक्शन होता है इंडिया से 45 करोड और इस फिल्म का इंडिया का ग्रोस कलेक्शन होता है 53 करोड और दोस्तो आपको पता दो कि लव आजकल फिल्म ने 17 दिनों में वर्ल वाइल ली टोटल कलेक्शन किया है 69 करोड जो की बहुती बढ़िया है मिक्स रिव्यू मिलने की वज़े से तो दोस्तो आपको ये फिल्म कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में लगके जरूर बताए वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिए